Target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन कौन सी सूचनाएँ हैं। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना है उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी बिहार शिक्षक बहाली की तैयारी कर रहे हैं। वे सभी अभ्यर्थी चक्षु प्रकाशन की इस बेस्ट बुक को ले सकते हैं, जिसे आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं। बीपीएससी ने जो सिलेबस बताया था, जो परीक्षा का प्रारूप है, उसके हिसाब से इस पुस्तक में 2500 से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न दिए हुए हैं और इनकी पूरी विस्तृत व्याख्या भी दी गई। इस पुस्तक में एक और खासियत है कि इसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो दिए ही हुए हैं, साथ ही बहुत सारा डिस्क्रिप्टिव study material भी दिया हुआ है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, बिहार का ये एक अवलोकन जिसमें बिहार का SAMANYA ADHYAYAN वगैरह दिया गया है। सभी कापी किताबों की दुकानों में चक्षु प्रकाशन की ये बेस्ट बुक आपको मिल जाएगी और अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो उसकी लिंक मैंने DESCRIPTION बॉक्स में दे दी है, वहाँ पर जाकर के आप लोग ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। बिहार शिक्षक बहाली की और भी बहुत सारी पुस्तकें आती हैं चक्षु प्रकाशन की, जैसे यहाँ पर आप लोग SAMANYA ADHYAYAN की देख रहे हैं, यहाँ पर एक और पुस्तक है स्टडी गाइड है और यहाँ पर एक लैंग्वेज की पुस्तक है। इन तीनों पुस्तकों की लिंक भी मैंने DESCRIPTION बॉक्स में उपलब्ध करवा दी है। चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले UPSSSC से। नगर पंचायतों में EO के 355 पदों पर भर्ती होगी। राज्य सरकार नगर पंचायतों में स्थायी अधिशासी अधिकारी EO की तैनाती करने जा रही है। रिक्त 355 EO के पदों पर जल्द भर्ती की तैयारी है। स्थानीय निकाय निदेशालय स्तर पर इन पदों को भरने के लिए रिक्तियों का ब्यौरा तैयार कराने की जिम्मेदारी सौंपी गई है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को प्रस्ताव भेजा जाएगा। प्रदेश में मौजूदा समय 545 नगर पंचायतें हैं, मात्र 190 अधिशासी अधिकारी ही स्थायी पदों पर तैनात तैनात हैं। प्रतिनियुक्ति पर छियासी अभियंताओं को रख करके काम चलाया जा रहा है। उच्च स्तर पर सहमति बनने के बाद इन्हें मूल विभागों में वापस भेज दिया गया, जिससे निकायों में EO की कमी हो गई है। और इसके लिए बहुत सारे विद्यार्थियों ने पहले से ही मांग रखी थी कि ये जो प्रतिनियुक्ति पर भर्तियां हैं इनको बंद किया जाए। और अगली जो सूचना है वो है नेत्र परीक्षण अधिकारी के आवेदन 18 जुलाई से। UPSSSC ने कल एक नई भर्ती का विज्ञापन जारी किया है। नेत्र परीक्षण अधिकारी लिखा है, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग नेत्र परीक्षण अधिकारी के एक सौ सत्तावन पदों पर भर्ती के लिए 18 जुलाई से 7 अगस्त तक आवेदन लेगा। आवेदन सिर्फ वेबसाइट पर ही स्वीकार किए जाएंगे। वहीं पर उत्तर प्रदेश में सरकारी डॉक्टर अब पैंसठ साल की उम्र में सेवानिवृत्त होंगे। मुख्यमंत्री ने स्वास्थ्य विभाग की उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक में निर्देश दिए हैं। डीएलएड में तीन बार फेल अभ्यर्थियों को राहत मिल गई है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने DElEd diploma in elementary education course की परीक्षा के कुछ सेमेस्टर में तीन बार असफल अभ्यर्थियों को परीक्षा में बैठने का एक अतिरिक्त अवसर देने का निर्देश दिया है। कोर्ट ने कहा कि सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी प्रयागराज के सर्कुलर का लाभ लगभग 2000 अभ्यर्थियों को देना और सैकड़ों याचियों को लाभ से वंचित करना अनुच्छेद 14 के विपरीत एवं विभेदकारी है। कानून के समक्ष समानता हो और सभी को समान संरक्षण मिलना चाहिए। अगली सूचना बिहार शिक्षक भर्ती की है। लिखा पच्चीस हजार से अधिक नियोजित शिक्षकों ने भी किया है आवेदन।
नियोजित शिक्षक एक तरफ शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया का विरोध कर रहे हैं तो दूसरी ओर बीपीएससी से होने वाली बहाली के लिए आवेदन भी कर रहे हैं। राज्य के पच्चीस हजार से अधिक नियोजित शिक्षकों ने आवेदन किया है। यह संख्या बढ़ने की उम्मीद है क्योंकि आवेदन करने के लिए तीन दिन बचे हैं। बीपीएससी ने शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया के प्रश्न पत्रों का बुकलेट भी जारी कर दिया है। आयोग की ओर से जारी बुकलेट के अनुसार परीक्षा में निगेटिव मार्किंग होगी। चार गलत प्रश्नों के उत्तर पर एक सही उत्तर का अंक काट लिया जाएगा, मतलब एक चौथाई निगेटिव मार्किंग तय की गई है। परीक्षा में छात्रों को एक प्रश्न के पांच विकल्प दिए गए जाएंगे और इसमें से एक सही उत्तर का चयन करना होगा। हाँ, बहुत सारे विद्यार्थी पूछ रहे थे कि पांचवा विकल्प का हम क्या करेंगे, तो उसमें यह है कि अगर आप लोगों को कोई भी विकल्प नहीं आता है, चारों में से चार ही विकल्प रहेंगे आपके प्रश्न पत्र में, तो आपको पांचवा विकल्प यानी कि ई विकल्प पर, पर टिक करना होगा। यानी कि प्रत्येक प्रश्न पर किसी न किसी विकल्प पर आपको टिक करना ही होगा। और अगर ओएमआर में किसी प्रश्न के जो विकल्प हैं पांचों, उनमें से अगर दो पर टिक कर दिया, ब्लैक कर दिया, तो फिर वो उसका गलत अंकन किया जाएगा, भले ही दोनों में से एक आपका सही हो। लिखा हुआ है कि उच्च माध्यमिक में आवेदन कम आए हैं। कल भी मैंने इसके बारे में आपको जानकारी दी थी। शिक्षक नियुक्ति के लिए अब तक छः लाख पचपन हज़ार से अधिक अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन करा लिया है। बचे हुए तीन दिन में उम्मीद है कि आठ लाख अभ्यर्थी आवेदन करेंगे। इधर इसमें पाँच लाख पच्चीस हज़ार अभ्यर्थियों का आवेदन फाइनल हो चुका है। इसके बारे में मैंने कल आपको जानकारी दी थी कि लगभग साढ़े पाँच लाख विद्यार्थी कंप्लीट कर चुके हैं फॉर्म और इस बार आठ लाख आवेदन होने का अनुमान है। लिखा है कि माध्यमिक में सबसे कम आवेदन हुए हैं, संतावन हज़ार सीटें हैं, जबकि आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों की संख्या तेईस हज़ार है। अगर यही एस टी ई टी की बाध्यता हटा दी जाती तो इधर भी जो आवेदन है पदों के सापेक्ष पूरे हो जाते, माध्यमिक में और उच्च माध्यमिक में। माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में पद रिक्त रह जाने का अनुमान है। अगली सूचना LT GRADE शिक्षक भर्ती की है। लिखा है दस हजार पद रिक्त। प्रदेश के राजकीय माध्यमिक विद्यालयों में LT GRADE शिक्षक और प्रवक्ता के दस हजार से अधिक पद रिक्त हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को रिक्त पदों का अधियाचन काफी पहले मिल चुका है, लेकिन शासन से हरी झंडी न मिलने के कारण भर्ती शुरू नहीं हो पा रही है। प्रदेश में LT GRADE शिक्षक एवं प्रवक्ता के अट्ठाईस हजार सात सौ तिरसठ पद स्वीकृत हैं। इनमें से LT GRADE शिक्षक के उन्नीस हजार तीन सौ और प्रवक्ता के नौ हजार चार सौ तिरसठ पद शामिल हैं। कुल स्वीकृत पदों में से दस हजार तीन सौ बाईस पद रिक्त पड़े हुए हैं, जिनमें से छः हजार तीन सौ पैंसठ पद LT GRADE शिक्षक के और तीन हजार नौ सौ सत्तावन पद प्रवक्ता के। आगे लिखा हुआ है कि सूत्रों का कहना है कि राजकीय इंटर कॉलेजों में शिक्षकों के पदों पर भर्ती UPPSSC ही कराएगा। ऐसे में सिर्फ शासन स्तर पर लेट लतीफी के कारण भर्ती फंसी हुई है। अगली सूचना टीजीटी और पीजीटी की है। लिखा शिक्षकों के उन्यासी पदों पर नहीं मिले दावेदार। सूबे के सहायता प्राप्त माध्यमिक स्कूलों में दो शिक्षक भर्तियों में चयन के बाद भी कार्यभार ग्रहण नहीं करने वालों के कारण रिक्त रह गई सीटों पर इन दिनों प्रतीक्षा सूची के अभ्यर्थियों की काउंसलिंग चल रही है। बुधवार को टीजीटी के टीजीटी 2016 के Sanskrit, उर्दू, संगीत, वादन, कृषि और शारीरिक शिक्षा विषयों के शिक्षक पदों पर काउंसलिंग कराई गई। शिक्षा निदेशालय में चल रही काउंसलिंग के तीसरे दिन अंठानवे पदों के सापेक्ष 120 अभ्यर्थियों को बुलाया गया, लेकिन इसमें से केवल 19 अभ्यर्थी ही शामिल हुए।
इससे उन्यासी पद रिक्त रह गए और इस दौरान संस्कृत में इकसठ पदों के सापेक्ष बासठ विद्यार्थियों को बुलाया गया। इसमें से सिर्फ छह अभ्यर्थी ही पहुंचे, बताइए। इसी प्रकार शारीरिक शिक्षा में 20 पदों के सापेक्ष बुलाए गए 33 पदों में सात और कृषि के 9 पदों के सापेक्ष बुलाए गए 16 अभ्यर्थियों में पाँच अभ्यर्थी ही काउंसलिंग के लिए शामिल हुए। अब इन पदों अब ये जो पद रिक्त रह गए हैं इनको अगली जो भर्ती है उसमें जोड़ा जाएगा। इसके बाद में कोई भी वेटिंग लिस्ट जारी नहीं होगी। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में अंडर ग्रेजुएट यूजी प्रवेश के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू हो गए हैं। सीयूईटी में इलाहाबाद विश्वविद्यालय का विकल्प भरने वाले ही करा सकेंगे पंजीकरण। जिन विद्यार्थियों ने कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट यानी कि सीयूईटी का एग्जाम दिया होगा वही इस प्रक्रिया में भाग ले सकेंगे। मनीष दुबे बुरी तरह फंस गए हैं। लिखा हुआ है कि मनीष दुबे बुरी तरह फंस गए। इस रिपोर्ट में रिपोर्ट में पाया गया है कि ज्योति मौर्य के साथ मिलकर के मनीष और उसके पति आलोक को हमेशा के लिए रास्ते से हटाने की साजिश रच रहे थे। अमरोहा में तैनात रही महिला होमगार्ड के साथ अश्लील हरकत करने, उसे प्रताड़ित करने के भी आरोप पाए गए हैं। दोनों मामलों में फंसे मनीष दुबे के निलंबन पर कभी भी कार्रवाई हो सकती है। कार्रवाई से पहले सभी पहलुओं पर विचार किया जाएगा। यहाँ पर आगे लिखा हुआ है कि जांच रिपोर्ट के आधार पर ही डीजी बी के मौर्य ने शासन को रिपोर्ट भेजी है। जांच अधिकारी ने मनीष की पत्नी के साथ चल रहे विवादों का जिक्र भी किया है। मनीष पर पत्नी ने भी दहेज के लिए प्रताड़ित करने का आरोप लगाया है। मनीष दुबे के और भी बहुत सारे मामले खुल गए। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बारह होमगार्डों की बर्खास्तगी से चर्चा में आ गए थे। एक बार अचानक इन्होंने बारह होमगार्डों को बर्खास्त कर दिया था और इसमें लिखा हुआ कि होमगार्डों में काफ़ी नाराजगी थी। उन्होंने खुलेआम मनीष पर मनचाही तैनाती देने के नाम पर अवैध वसूली करने का आरोप लगाया था। इस मामले में प्रदेश भर के होमगार्ड लामबंद हो गए थे। प्रदेश भर में हुए आंदोलनों को देखते हुए होमगार्डों की बर्खास्तगी का जो आदेश है वो वापस लेना पड़ा था। बहुत सारे अश्लीलता के मामले हैं जहां पर ये आप लोग देख सकते हैं। लिखा हुआ है कि एक महिला ने आरोप लगाए थे कि मनीष जबरन उससे संबंध बनाना चाहते थे, उससे अश्लील बातें करते थे। उसके द्वारा मना करने पर उसे ड्यूटी परेड से निकाल दिया गया। इलाहाबाद विश्वविद्यालय आजकल लगातार चर्चाओं में रहता है। कल एक विद्यार्थी की मौत हो गई और उसके बाद परिजनों ने इस पर हत्या का आरोप लगाया है। लिखा, छात्र की मौत पर इलाहाबाद विश्वविद्यालय में हंगामा, तोड़फोड़। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में बीवोक के छात्र आशुतोष दुबे की मंगलवार को छात्र संघ भवन के पास हुई मौत के मामले में बुधवार को पाँच घंटे तक हंगामा हुआ। विश्वविद्यालय प्रशासन पर लापरवाही का आरोप लगाते हुए कुछ छात्रों ने सुबह Hindi, संस्कृत, शारीरिक शिक्षा विभाग एवं प्रॉक्टर ऑफिस में तोड़फोड़ की। जब एक विद्यार्थी था, उसने पानी पिया, उसको चक्कर आया, वो गिर गया। इसके बाद विद्यार्थियों ने एम्बुलेंस बुलानी चाहिए, ई रिक्शा बुलाना चाहा तो विद्यार्थियों का ये आरोप है कि ना तो वहाँ पर एम्बुलेंस थी और जब ई रिक्शा को बुलाया गया तो जो सिक्योरिटी गार्ड वगैरह थे ई रिक्शा को वो अंदर नहीं आने दे रहे थे, जिससे देरी हो गई और इस देरी की वजह से इस छात्र की मौत हो गई। वहीं पर इलाहाबाद विश्वविद्यालय छात्रों के खिलाफ तोड़फोड़ की बात कर रहे हैं। लिखा हुआ इलाहाबाद विश्वविद्यालय ने अराजक तत्वों पर कार्रवाई की मांग की है। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब न किया हो सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।